दोस्तों आप सब्सक्राइब करें और आज की स्वीडियों को बताने जा रहा हूं कि आप कैसे अपने आंडोड के ब्राउधर में ट्यूबडी को चला सकते हैं तो अगर आपको इस वीडियो को आप देखते रही है जाओगा कि अगर अभी तक आपने हमारी व्यूट्प्ट्राइब नहीं करें और साथी साथ बेल एकन को प्रैस करें ताकि जब भी हमने व्यूडियो प्लोड करें तो आपको नोटिफिक्रिक्रिक्शन मिल जाए तो ट्यूबडी को चलाने के लिए आपको एक अलगसे ब्रा क्लिक करना है और उसे आपको फाइफोक्स की ब्राउजर से उपन करना है तो मैं यहां डायक्ली उसे यहां पेस्ट करके गो कर देता हूं और यहां पर हमारा वेपर जोड होने लग गया है तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा उसके बाद आपको करना है यहां पर क्लिक करना है और यहां देक्स्टॉब साइड कर देना अब जो वह दुबारा लोड होने लगेगा और जैसी दुबार लोड हो जाता है तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आपको दिखाए देगा लोड होने के बाद यहां पर लिखा रहोगा इंस्टॉल फ्री ऑ क्लिक करेंगे तो कुछ ही देर बाद आपके सामने एड करने का उप्शन आ जाएगा तो हम थोड़ा वेट कर लेते हैं और देखते हैं कि वह आता है कि नहीं तो यहां पर जैसके आप देख सकते हैं एड ट्यू बड़ी फर यूटूब का उप्शन आ चुका है आपको अब मैं आपको दिखा देता हूं कि यह यूटूब में काम करता है कि नहीं तो हम अब एक टैब ओपन करेंगे जिसमें हम यूटूब को ओपन करेंगे तो यहां मैंने यूटूब पर क्लिक कर दिया है और यहां पर यूटूब जो वह लोड होने लग गया है तो अभी हम यूटूब में sign in कर लेते हैं उसके बाद आपको दिखाते हैं तो यहां पर हम sign in के button पे click करेंगे और जैसे हम sign in के button पे click करेंगे तो हमारे पास एक और वेपेज जोए वो लोड होने लगेगा और यहां मैं अपनी email वगएरा जोए enter कर रहा हूं जैसे कि आप अभी आप यहां देख सकते हैं कि हमारा जो वेपे जब लोड हो चुका है और दोस्तों यहां पर अगर आप तो ट्यूबड़ी को अच्छे से यूज़ करना चाहते हैं तो आप rotation का जो option है अपने off का रखा है तो उसे on कर लें और फिर उसके बाद आप पने phone को यहां नीचे आ जाना है यहां आप आयव डीड़ एग्री ट्यूबड़ी प्राइवसी पॉलिसी और ट्रम उफ यूज़ पे टिक कर देना है तो आप इन दोन पर जैसे टिक कर देते हैं तो उसके बाद आपके सामने एक option आ जाएगा sign in with YouTube तो sign in with YouTube पे जैसे आप क्लिक करे इसके बाद यह आपकी Gmail पर ले जाएगा और आपसे कुछ permission मांगेगा तो उसे allow कर दीजिए और उसे allow करने के बाद यह आपको दुबारे YouTube पे redirect करेगा तो जैसे कि आप देख सकते हैं हम YouTube पे आ चुके हैं और यहां यह जो है लोड कर रहा है पूरा प्रेपिज तो यहां आप ट्यूब बड़ी के पूरे फीचर को जो है बहुत ही असानी से यूज़ कर सकते हैं जैसे कि अब देख पाने हमारे पास पूरा जो ट्यूब बड़ी का डैश वो आ चुका है तो दोस्तों अभी यह था टुटोरियल के आप ट्यूब बड़ी को कैसे अपने फोन में चला सकते हैं और इसे अपने यूज़ करके कैसे वीडियो को अप्टिमाइज कर सकते हैं उसका टूटोरियल में फीचर में डालूँगा तो अगर आपके वीडियो पसंद आई हो जो जरू से लाइक कर दीजे और अगर अभी तक आपने हमारे वीडियो चैनल सब्सक्राइ अगली वीडियो में